बिस्मिल नहीं रख्मानी रहीम स्टूडिन FAC का चैप्टर नमबर 3 लेक्टर नमबर 2 है जिसमें हम पढ़ेंगे मियर ओफ लोकेशन अब मियर ओफ लोकेशन में हमने पढ़ा था ताइप्स इसके डिसकस करें यह मियर ओफ लोकेशन की क्या हैं टाइप से आपके पास अब में हमारे पास क्या आगी है स्थमैटिक मीन जूमें तरकम इं अंग्रूप लिए खिली हमारे पास आएगा अब सुर्ण arithmetic mean अब arithmetic mean को आप शो करते हो x-bar से ठीक है arithmetic mean हमारे पास क्या होता है हम कहते हैं कि the arithmetic mean is most commonly used average in view of common use it is usually referred as the average or the simply mean अगर इसके definition हम करें तो हम कहते हैं कि जो हमारे पास यह obtain होती है arithmetic mean dividing the sum of the values by their number अब हम क्या करते हैं dividing sum dividing the sum of values by their number by their number अब कैसे हम यह कह रहे हैं and it's also discussing for the ungroup data के लिए हम discuss का रहे हैं जिसमें हमारे पास frequency involved नहीं है group data हमारे पास क्या होता है जिसमें frequency involved होती है अब student इस इधर देखे हैं हम कहते हैं कि dividing the sum of the values by their number its mean total हमारे पास जो values है x1 है x2 है x2 है so on हमारे पास xn तक values given है हमने क्या करना है sum of the values यह जो word use है हम क्या कहते है sum of the values to summation use for the sum sum of total xn हमारे पास आगी तमाम values का हमने कहा है arithmetic mean हमारे पास क्या है sum of the values and dividing by their number अब how many values how many numbers and numbers तक जो भी values हैं 123 so on n numbers तक तक तो आपने divided by n कर देना है तो it's arithmetic mean it's a very simple form है आप easily इसको solve कर सकते हैं related मैं आपको बहुत जादा example भी करवाँगी वह इंशलाए next मैं आपको एक जब मैं summary बियान करूंगी इस chapter की तो उसी में मैं आपको सारी example को describe करूंगी कि आपने कैसे find करने फिर different situation भी आते हैं वो भी इंशलाए मैं इसमें discuss करते हैं अब सुरूरी यह तो हमारे पास आगे arithmetic mean but it's for the ungroup data अब ungroup data में आपके पास कहा है अगर आपको values given for example मैं आपको example दे रहे हूं जी आपके पास values है 5, 8, 10, 12 and 7 आपको values given है वो कहते हैं अगर देखें हमारे पास कौन सा data it's the ungroup data यह हमारे पास कहा है ungroup data because इसमें आपके पास frequency involved नहीं है जब आपके पास frequency involved नहीं है simply आपने solve करना है हमारे पास क्या formula estimation of x divided by n x की values आपको given है कितनी values given है 1, 2, 3, 4 and 5 values given है तो एक तो आप पहले इनका sum करो क्योंकि हम कहते है sum of the values then आपने divided by 5 करना है तो जो आपके x बार आएगा वो आपके पास क्या आजाएगा 8.4 आपका answer आजाएगा और यह simply आपने solve करने इसी तरह अगर आपके पास simple values आजाती है तो आपने solve करने अच्छा सम्टाइम्स ऐसे होते कि आपको mean भी given होते sometimes आपके पास वो situations आजाती है कि आपको mean भी given होते and be given होते for example आपके पास में example दे रही हूं for example अगर आपको question में and given है 5 ठीक है and x बार भी वो कह रहे हैं कि आपके पाफ 1000 है question में आपको पढ़के बिताती हूं वो कहते हैं the mean of the 5 employees mean हमारे पर employees कितने है 5 is 1000 तो mean wage आपके पास क्या आगिया 1000 if the wage of the 4 employees are 800 आप 4 employees के जो उन्होंने wage लिखिया वो आपके पास क्या है 800 है then 1200 है 1300 है and 900 है find the wage of the 5th employees हमने क्या करने है कि जो हमारे पाफ 5th employed है ना उसके हमने wage जो है हम फिर आपको solve करवाती है student आप देखें यह आपके पास question है अब इस question को हमने solve कैसे करना है student आप देखें पहले तो आप देखेंगे total wage कितनी है अगर 4 में से total में से हम 4 की wages निकाल लेंगे already हमारे पास 5th की आजाएगी ठीक है अगर 5th employees है और हमारे पास total कितनी wage बनेंगी वह हम देख लेते हैं उसके अगर 4 को माइनस कर देंगे total में से तो हमारे पास 5th employee की जो है वह values आजेंगे अब देखें हमारे पास x bar क्या होते हमारे पास summation of x divided by n हमारे पास x bar given है 1,000 summation of x n given है 5 अब इसको multiply करो तो summation of x जो है मारे पास आजाता है जो कि क्या आएगा 5000 आगे इसमीन के जो आपके पास total value है वह आपके पास क्या है 5000 है जो total wage है ठीक है अब 4th employee की wage उन्नों ने लिख्यू है तो यह तो बहुत easily आप से solve होजेगा हम कहते हैं sum sum of wages of 4 implies 4 implies अच्छा यह बड़े important होती है question ऐसे आपको आगे भी बहुत ज़दा काम आती है तो इस पर जासे आप अपनी basic जो है वह strong करो ताकि आपको आगे अगर BSE में जाते हो आगे बहुत जगाज यह चीज़े यूज हो रही होती है आपके different test में भी तो आपने इनको अच्छे तरीके से mind में बिठाने अब four wages हमारे पास क्या बन रहे एट हंड्रड प्लस 1200 प्लस 1300 प्लस 900 हमने यह four को क्या कर दिया sum कर दिया जब sum किया तो हमारे पास क्या आगे है forty two thousand forty two hundred आगे ठीक है अब देखे हमारे पास four imply की जो wages forty two hundred है and total हमारे पाफ five hundred है वो किते हैं आप fifth imply की जी wage बताएं तो यह तो बहुत easy है कि अगर fifth imply की हमने मालूम करनी है wage तो हम क्या करेंगे total में से four की wages को क्या करेंगे minus कर देंगे तो already हमारे पास fifth की क्या आएगी wage आ जाएगी जो के 800 आएगी तो 800 is your answer आपने main answer question को समझना है कि हमारे पास question क्या है then उसको solve करना होता है first of all अपनी basic ठीक करनी आपने then मैं आपको frequency distribution क्या करती हूं अब जो हम example लेते हैं और पढ़ते हैं for the group data के लिए arithmetic mean for the group data के देखें हमारे पार ungroup data के लिए जो हमने arithmetic mean discuss कि हमारे पास कहते है एक्स बार summation of x divided by n अब group data के लिए जो आपने करना है वह बिल्कुल simple है उसमें सिर्फ frequency आपके involved हो जाती है मैं एक्स बार आपके पास कहा जाएगा summation of f x and divided by n तो यह हमारे पास for the group data के लिए सिर्फ frequency involved हो जाती है ठीक है कि when हम कहते है when the number of values is small if the number of values is large there is a group into a frequency distribution हमारे पार यहां तो small values थे हमने जी ungroup data के लिए when the number of values is large then we are making the frequency distribution of frequency distribution बनाते है उस frequency distribution में से अगर हमने mean find करना है कि when the frequency when the data have been grouped in a frequency distribution all the values falling in the class are assumed to be equal to the class distribution जिस तरह का हमने frequency बनाया था तो हम क्या कहते हैं कि अपनी class limits जो हमें गिवन होती है उनमें से मिड़ पॉइंट्स फाइंड करनी है एक्स शोज दब मिड़ पॉइंट्स है frequency हमें question में गिवन होगी then multiply by f and x को में multiply करना है उनका sum लेना है divided by total number of observation यह total आप कहलो आपने 1110 प्लस 119 divided by 2 किया तो आपके पार class mark आगे frequency आपको अल्रेडी गिवन है f x को multiply कि आप simple formula लगा के आपने पूट किया तो आपके पास values आगे ऐसे student हमने fine करना है for the frequency distribution के लिए इसी तरह आपके आगे भी question होगी जिसमें आपने fine करना होता है x mid points fine करके और frequency किसा multiply के आपने fine करनी होते है I hope student आपको इस lecture की समझ आई होगी अगर आपको फिर भी arithmetic mean major of location की जो first हमारे पास type arithmetic mean अगर फिर भी आपको grouped and ungroup data में किसी भी किसम की confusion है तो आप मुझे discuss कर सकते हो अपनी दौाओं में याद रखिएगा अल्हाफिस